I am going to give little introduction. I am going to give little light on the condition of the students of Jharkhand, especially class 9 and 10 students. I am Ashok Kumar Sharma, the chairman of People Welfare Foundation and the director of AK Study Center. Jharkhand के जो विद्यार्थी हैं क्लास 9 और क्लास 10 स्टैंडर्ड के, विशेष रूप से गवर्नमेंट स्कूल के जो स्टूडेंट हैं, उनका कंडीशन देख के, उनका जो कंडीशन इतना दयनीय है और उन्हें उनका कंडीशन इतना दयनीय है कि यह बहुत ही गंभीर चिंता का विषय हो जाता है। इसको इस प्रकार से हम समझ सकते हैं कि जो सिलेबस का स्टैंडर्ड है, क्लास 9 या क्लास 10 का जो सिलेबस का स्टैंडर्ड है, चाहे वह मैथमेटिक्स हो, चाहे वह इंग्लिश हो, चाहे वह हिस्ट्री हो, चाहे वह पॉलिटी हो, चाहे वह सिविक्स हो, या और भी जो भी सिलेबस है, जो विषय वस्तु विद्यार्थियों को जानना चाहिए, पढ़ना चाहिए, समझना चाहिए, किसी भी चीज का एग्जाम्पल लिया जा सकता है। और उसमें से भी विशेष करके जो अंग्रेजी है, इंग्लिश, इंग्लिश आज जो हमारा देखा जाए तो भारत का जो नीति निर्देशक तत्व है उसका भी एक पार्ट है internal security and internal international security and international peace and international security and international peace. तो ये जो हमारा नीति निर्देशक तत्व के जो भाग के अंग हैं इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी, तो इस बात से जब हम लोग इस बात को लिंक कर देते हैं तो कहने का मतलब है कि भारतीय, कहने का मतलब है कि कहीं ना कहीं यह जो हमारा उद्देश्य है और भारत सरकार का भी जो उद्देश्य है, यह बिल्कुल इसमें भी इंडिकेशन हो, इसमें भी यह इंडिकेशन हमेशा सरकार के द्वारा भी किया जाता रहता है और यह हमारा राष्ट्र शिक्षा नीति का भी उद्देश्य है। बशर्ते इस चीज को अभी बहुत सारे लोग समझ नहीं पा रहे हैं, बहुत सारे टीचर समझ नहीं पा रहे हैं और बहुत सारे शैक्षणिक समझ नहीं पा रहे हैं और यहां तक बहुत सारे विद्यार्थी, अधिकतर विद्यार्थी तो समझे ही नहीं है, खास करके बिहार और झारखंड के। यही समस्या है जिसके चलते आज रिजल्ट जो क्या है बिल्कुल बेकार है। कहने का मतलब है कि विद्यार्थियों में अप्रोच होना चाहिए ग्लोबल अप्रोच, और ग्लोबल अप्रोच के हिसाब से ही उनका पढ़ाई होना चाहिए, क्योंकि, क्योंकि कोई भी ऐसा व्यक्ति ऐसा है ही नहीं, चाहे वह पढ़ा लिखा हो चाहे नहीं हो, जिसके ऊपर जो है वैश्वीकरण का प्रभाव नहीं है, पूंजीवाद का प्रभाव नहीं है। इस प्रकार के शब्द हम लोग अक्सर न्यूज़पेपर में आते हैं, पढ़ते हैं, देखने सुनने को मिलता है और विभिन्न किताबों में भी देखने को मिलता है। LPG, LPG means liberalisation, P means privatisation and G means globalisation. तो एलपीजी इसको हम लोग ग्लोबल इंपैक्ट भी कह सकते हैं। ये ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी और विशेष करके आज 2020 में भी। इसको बहुत ही गंभीर विषय है, इसे समझना पड़ेगा, शिक्षकों को भी समझना पड़ेगा और अभिभावकों को भी समझना पड़ेगा और विद्यार्थियों को भी समझना पड़ेगा और विद्यार्थियों को भी विशेष रूप से समझना पड़ेगा। तो कहने का मतलब है सारा चीज, सारा शैक्षणिक व्यवस्था और सारा सिलेबस उसी अनुरूप होना चाहिए, क्योंकि जो भी एग्जाम का आज पैटर्न है, चाहे एक छोटा लेवल का एग्जामिनेशन हो, चाहे वह डी ग्रेड का सर्विस से लेकर चाहे वह सी ग्रेड का सर्विस हो या ए ग्रेड का ऑफिसर ग्रेड का सर्विस हो, एक चपरासी का सर्विस हो, कर्मचारी का सर्विस हो या एक आईएएस आईपीएस का सर्विस हो, ग्लोबलाइजेशन का जो इंपैक्ट है, असर है, चाहे वह बिजनेस हो या शैक्षिक संस्था हो, कहीं भी है, इस ग्लोबल इंपैक्ट से अछूता नहीं है। तो कहने का मतलब है जो सिलेबस का स्टैंडर्ड है क्लास नाइन और क्लास टेन का स्टैंडर्ड तो क्लास नाइन है, क्लास टेन है, और वास्तव में विद्यार्थियों का जो कंडीशन है, स्थिति है, वह क्लास टू लेवल का है। और क्लास टू ही नहीं बल्कि क्लास नाइन और क्लास टेन स्टैंडर्ड के विद्यार्थियों से अगर क्लास वन का भी अगर दो लाइन अगर इंग्लिश पढ़ने के लिए बोल दिया जाए, क्लास वन का भी इंग्लिश को एक पोएम को पढ़ के हिंदी में या अपने मातृभाषा में या अपने भाषा में, क्षेत्रीय भाषा में उसे एक्सप्रेशन कर देने के लिए कह दिया जाए तो टाइम टाइम फीस है। मैथमेटिक्स में अगर लीव्स, मैथमेटिक्स में अगर लीक से हटकर कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन एक जूनियर स्तर का भी कर दिया जाता है, नाइन टेन स्टैंडर्ड का स्टूडेंट है और उसको क्वेश्चन अगर स्क्वायर से रूट से भी क्वेश्चन कर दिया जाता है तो वहां भी समस्या है कि विद्यार्थी जब एक कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन कर दिया जाता है तो गोल ना विद्यार्थी फैक्ट रखते हैं और ना ही कॉन्सेप्ट अधिकतर विद्यार्थी उनके पास है। समस्या है विद्यार्थियों के साथ बहुत सारे समस्या है और व्यक्तित्व के निर्माण में कहने का मतलब है यह बहुत ही गंभीर चिंता का विषय है। ऐसे अधिकतर विद्यार्थी का भविष्य अंधकार में है और जीवन में कामयाबी हासिल नहीं कर सकते हैं। मैं ये नहीं कहता हूं कि यह विद्यार्थी आने वाले समय में जिंदा नहीं बचेंगे, मैं ऐसा बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन जिंदा बचेंगे भी तो इस दुनिया में ये सारे विद्यार्थी धक्के खाएंगे। और जितना भी मेरिट स्तर पर जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन है, जो इस स्टैंडर्ड से तैयारी करेंगे या इसी स्टैंडर्ड में विद्यार्थी रहेंगे तो ये गारंटी है कि ये अधिकतर विद्यार्थी कामयाब नहीं होंगे या कोई बड़े पोस्ट नहीं ले सकते हैं, कोई अच्छा राजकीय पद, कोई सेवा, कोई नौकरी जॉब में नहीं जा सकते हैं। और आईएएस आईपीएस ए ग्रेड का सर्विस तो बहुत दूर का बात है, तो गवर्नमेंट का चपरासी ही बन जाए तो यह भी बहुत बड़ा बात होगा, क्योंकि सबसे बड़ा बात है कि मेरिट और कंपटीशन, क्योंकि मेरिट और कंपटीशन में जब तक नहीं आएगा तो number of the selected government vacancies और पोस्ट वहां पर सिलेक्शन नहीं होगा। और उसके बाद जीविकोपार्जन के लिए, चाहे किसी भी चीज में सफलता के लिए नॉलेज का स्तर बहुत ही ज्यादा जरूरी है, जो कि नॉलेज गैप यहाँ पर है। नॉलेज में डेटा गैप, इंफॉर्मेशन गैप और कॉन्सेप्चुअल गैप तो है ही बहुत। सोचने समझने की शक्ति, निर्णय लेने की शक्ति, डिसीजन लेने की शक्ति नहीं है। विद्यार्थी पढ़ नहीं रहे हैं, समझ नहीं रहे हैं, और विद्यार्थी कोई पढ़ाने वाला भी अगर टीचर फैकल्टी है तो जब बच्चे को पढ़ाएँगे या पढ़ाया जाता है, क्लास नाइन स्टैंडर्ड के विद्यार्थी या टेन स्टैंडर्ड के विद्यार्थी, जब मैं ही पीपल वेलफेयर फाउंडेशन के माध्यम से मैं ही बच्चे को शिक्षा दान देने जाता हूं, क्लास लेने जाता हूं, स्कूल कॉलेज पढ़ाने जाता हूं, तो देखता हूं कि स्टैंडर्ड क्या है। टेन का छोड़िए, कॉलेज का जो विद्यार्थी का स्टैंडर्ड क्या है, न समान रूप से चार लाइन इंग्लिश बोल पाते हैं और ना किसी भी विषय में वह डिस्कशन कर पाते हैं, किसी मुद्दे पर दस लाइन डिस्कशन कर पाते हैं, न ही कम्युनिकेशन स्किल उनका डेवलप है और ना ही कम्युनिकेशन स्किल में कुछ अच्छा दिखा पाते हैं या कर पाते हैं। तो यह बहुत ही समस्या, बहुत भयंकर समस्या है। आज इस समस्या को अगर पाटने का भी कोशिश अगर किया जा रहा है तो समस्या देखने को यह मिल रहा कि आखिर काम हो तो कितना कोई मेहनत करे, कोई टीचर कितना उसको कर सकता है, कितना उसके पीछे मेहनत कर सकता है, कितना समझ को डेवलप कर सकता है। बहुत बड़ा गैप है। तो ये ऐसा नहीं कि यह गैप है या गैप डिस्टेंस कम नहीं होगा, ये कम होगा, लेकिन इसमें बहुत ही, इसमें एक युद्ध स्तरीय तैयारी का जरूरत है। युग, एक युद्ध स्तरीय, एक क्रांतिकारी स्तर पर जाकर गार्डियन लोग जो आज बेहोश हैं, सो रहे हैं, उन्हें जगना होगा और अपने बच्चे के पढ़ाई में ध्यान देना होगा। बच्चे पढ़ रहे हैं कि नहीं उसे मोटिवेट करना होगा, ध्यान देना होगा और बच्चे के ऊपर भी पढ़ाई में, उसके व्यक्तित्व के विकास में एक खर्च भी करना पड़ेगा, इन्वेस्टमेंट करना होगा। आज लोग जगह जमीन ले रहे हैं, अच्छे कपड़े खरीद रहे हैं और दिल्ली, हावड़ा, जम्मू कश्मीर, वैष्णो देवी और अफ्रीका, अमेरिका, इंडोनेशिया, मलेशिया घूमने के लिए जा रहे हैं। पचास हजार, एक लाख, दो लाख, पांच लाख घूमने में, फिरने में, पूजा फंक्शन में दो लाख, पांच लाख खर्चा कर रहे हैं, लेकिन बच्चे के पीछे दो पांच सौ, हजार, दो हजार, पांच हजार खर्चा करने में एक हजार बार सोच रहे हैं। तो ये गार्डियन को भी ध्यान देना पड़ेगा, नहीं तो खासकर सबसे पहले तो नुकसान उसका ही होगा, उसके बच्चे ही बर्बाद होंगे और जीवन में धक्के खाएंगे। और केवल विद्यार्थी बच्चे का ही नुकसान नहीं, इससे देश का भी नुकसान है, हर व्यक्ति का नुकसान है, चाहे टीचर है उसका भी नुकसान है या इस देश में रहने वाले का भी नुकसान है, क्योंकि यह देश के व्यक्ति या युवा कमजोर होंगे, क्रिएटिव नहीं होंगे तो यह देश के ऊपर बोझ होगा, इस धरती के ऊपर बोझ तो होगा ही, और अपने जिंदगी में वह खुद भी बोझ होगा।
तो विद्यार्थियों को आगे बढ़ाना, नवयुवकों को आगे बढ़ाने का दायित्व तो केवल माता पिताओं का ही नहीं है, बल्कि शिक्षक को भी उन्हें डेवलप करना चाहिए, नेता लोगों को भी उसे आगे बढ़ाना चाहिए और अधिकारियों को भी ध्यान देना चाहिए। क्योंकि जब लोग बढ़ेंगे, जबकि लोग बढ़ेंगे, युवा बढ़ेंगे, विद्यार्थी बढ़ेंगे, सक्सेस होंगे, अगर शिक्षा हासिल करेंगे तो उनका तो व्यक्तिगत जीवन में डेवलपमेंट होगा। अच्छा नौकरी करेंगे, जॉब करेंगे, बिजनेस में सक्सेस करेंगे, आईएएस आईपीएस बनेंगे, डॉक्टर इंजीनियर बनेंगे, किसी भी चीज में कामयाब होंगे, चाहे म्यूजिशियन बनना है, चाहे स्पोर्ट्समैन बनना है, किसी भी चीज में। लेकिन इनडायरेक्ट रूप से इस देश का भी विकास होने वाला है, देश या देश जो है मजबूत होगा, आर्थिक रूप से स्ट्रांग होगा। और यही चीज तो भारत का भी जो एक प्रियम्बल का उद्देश्य है कि भारत का अस्मिता इस प्रकार से भारत का संचालन करना है कि भारत में अस्मिता बना रहे, भारत में जो सॉवरेंटी प्रभुसत्ता बना रहे। और हमारे यहाँ नीति निर्देशक तत्व का भी पार्ट है इंटरनेशनल पीस और सिक्योरिटी। तो इंटरनेशनल पीस और सिक्योरिटी तभी रहेगा जब यह देश मजबूत रहेगा, और यह देश मजबूत जब रहेगा, यहाँ के विद्यार्थी युवा मजबूत रहेंगे, दक्ष रहेंगे, नॉलेज से, ज्ञान से, सोचने समझने की शक्ति, क्रिएटिविटी, चाहे वह किसी भी चीज में क्रिएटिव हो, एक अच्छा टीचर बनने का लायक हो, जॉब करने का लायक हो, बिजनेस करने का लायक हो, डॉक्टर इंजीनियर इस प्रकार से बनेंगे या विभिन्न प्रकार के आविष्कार करेंगे या इस प्रकार से कला में, स्पोर्ट में वह दक्ष होंगे, महारत होंगे, तो वह अपना तो जीवन का, व्यक्तित्व का विकास करेंगे ही और वह उसके साथ अपना परिवार, अपना देश का भी उन्नति करेंगे। तो समस्या है कि किसी भी चीज में जब इंग्लिश का बात ही आता है तो अभी जो वर्तमान परिदृश्य है, विद्यार्थी न उसे ग्रामर का नॉलेज है, न विद्यार्थी के पास वर्ड मीनिंग का जो पर्याप्त जानकारी है, थोड़ा बहुत तो छोड़िए, छोटा छोटा वर्ड मीनिंग भी विद्यार्थी नहीं जान रहे हैं। अमंगस्ट का मतलब विद्यार्थी को नहीं पता है, टील का मतलब विद्यार्थी को नहीं पता है। तो बताइए, जो क्लास नाइन और टेन के स्टैंडर्ड के विद्यार्थी टील और अमंगस्ट नहीं जानते हैं तो कौन दोष है इसके लिए? ये तो टू और थ्री स्टैंडर्ड के जो विद्यार्थियों को पता होना चाहिए, कोई दोष लेने वाला नहीं है। हाई स्कूल के टीचर बोलेंगे मिडिल स्कूल में पढ़ाई नहीं हुआ, मिडिल स्कूल बोले बोले प्राइमरी स्कूल में पढ़ाई नहीं हुआ, कि दूसरे का पूछेंगे बोलेगा मेरा क्या लेना देना है, माँ बाप बच्चे में ध्यान देते नहीं है, मैं क्या करूं, कोई दोष लेने वाला नहीं है। तो इसमें समाधान क्या है? इसका यही समाधान है कि हर व्यक्ति को एक खुला दृष्टिकोण और व्यवहारिक दृष्टिकोण, खुले दृष्टिकोण से सोचना होगा और बृहत एक दृष्टिकोण से, बृहत सामाजिक होलिस्टिक अप्रोच से इस देश के विकास में हर व्यक्ति को अपने अपने स्तर से योगदान देना होगा और लोगों को कुछ न कुछ दूसरे का भलाई के लिए और कल्याण के लिए थोड़ा चिंतन मनन करना पड़ेगा और अपने अपने ईमानदारी से अपने अपने काम को सभी को करना पड़ेगा, हर टीचर को भी करना पड़ेगा और सभी को, तभी ये इस प्रकार का हो सकता है डेवलपमेंट। और सबसे बड़ा बात है कि आप लोग विद्यार्थी अभी भी अभी भी होश में आ जाइए, जग जाइए, नहीं तो ज़िंदगी बर्बाद होने से कोई नहीं रोक सकता है। पढ़ाई में ध्यान दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा खुद किताब से पढ़िए, इंटरनेट से पढ़िए, गूगल से पढ़िए और हमारे इंटरनेट के माध्यम से दुनिया का बेहतर से बेहतर एजुकेशन शिक्षा हमारा पीपल वेलफेयर फाउंडेशन जो है वह AK STUDY CENTRE YouTube channel के माध्यम से दे रहा है। तो घर बैठे भी सारा शिक्षा, हर विषय का शिक्षा, चाहे मैथ हो, चाहे रीजनिंग हो, चाहे इंग्लिश हो, चाहे ज्योग्राफी हो, चाहे हिस्ट्री हो, किसी भी चीज का शिक्षा आपको घर बैठे भी मिल रहा है, तो इसका फायदा लीजिए, नहीं तो जिंदगी में पछताने के अलावा फिर कुछ मिलने वाला नहीं है। समय रहते हुए अगर काम उस स्तर का नहीं हुआ तो कुछ नहीं मिलने वाला है। इसलिए पढ़ाई में हर स्तर पर ध्यान दीजिए, खुद से पढ़िए, अच्छे टीचर से पढ़िए और पढ़ाई में मेहनत कीजिए। पढ़ाई में पैसा खर्च करना तो पैसा खर्च कीजिए, किताब में, कॉपी में, ट्यूशन में लगाइए, अपने व्यक्तित्व के डेवलपमेंट में लगाइए। कंजूसी मत करिए, कंजूसी करेंगे तो आपका ही नुकसान होगा। अपने डेवलपमेंट के लिए कम से कम तो मेहनत कर सकते हैं, इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, पैसा लगा सकते हैं, कम से कम किसी और के लिए नहीं तो अपने डेवलपमेंट के लिए भी आप कीजिए। तभी ये चीज आपको होश में रहना पड़ेगा और तभी डेवलपमेंट में होगा। आप किसी के आशा में रहेंगे, कोई आदमी को टीचर आपको आगे बढ़ाएगा, कोई दूसरा आदमी बढ़ाएगा, तो शायद वैसा आपका समय यूँ ही गुजर जाएगा। वैसा व्यक्ति, वैसा अवतार मिलने वाला है या नहीं है मैं नहीं बता सकता। लेकिन अगर आप विद्यार्थी खुद से मेहनत करने के लिए उठ जाएँगे, एक बार हिम्मत ठान लेंगे और जूझना स्टार्ट करेंगे और आज से ही मेहनत करना स्टार्ट करेंगे, नए तरीके से पढ़ना स्टार्ट करेंगे, जहाँ पढ़ने का मौका मिले वहीं पढ़िए और ज्ञान निरंतर आगे बढ़ाते रहिए। स्कूल में भी पढ़िए और स्कूल में अगर टाइम पास होता है तो स्कूल का बहिष्कार कर दीजिए, कॉलेज का बहिष्कार कर दीजिए। और वो टीचर जो बिठा के रखते हैं, पढ़ाते नहीं हैं, केवल खाना पूर्ति हाजिरी बच्चे को बैठा के रखते हैं और हाजिरी और अटेंडेंस उसको चाहिए, तो वो चीज का बहिष्कार कीजिए। और आपको विद्यार्थी ज्यादा परेशानी है तो आप प्रिंसिपल को भी लिख सकते हैं और उसके लिए आवेदन आप डीओडीसी को भी दे सकते हैं कि हमारा फ्लेक्सिबिलिटी दे सकते हैं कि हमें फ्लेक्सिबिलिटी चाहिए क्योंकि हमारा समय बर्बाद हो रहा है और हमें गुणवत्तापूर्ण शिक्षा नहीं मिल रहा है। हम खुद ही पढ़ाई कर, हम खुद ही पढ़ाई करेंगे और खुद ही अच्छे से अच्छे टीचर से ट्यूशन लेके भी पढ़ाई करेंगे या किसी से करेंगे। अगर इस माध्यम में नहीं हो रहा है, गवर्नमेंट टीचर से भी रिक्वेस्ट कर सकते हैं। अगर वे पढ़ाते हैं स्कूल में तो अच्छी बात है, स्कूल जाइए, लेकिन किसी के चक्कर में अपना समय को बर्बाद नहीं कीजिए, क्योंकि जो राष्ट्र शिक्षा नीति है और सीसीई और एनसीएफ, इसका भी नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क और इन सारे चीजों का उद्देश्य ही यही है कि लकीर से फकीर हटकर विद्यार्थी रटा रटाया पुराना नियम कानून को तोड़ तोड़ने की क्षमता विद्यार्थी में हो और जो पुराने पद्धति से हटकर, लीक से हटकर विद्यार्थी काम करे, शैक्षणिक व्यवस्था काम करे, कोई भी रूल एंड कोई रूल, कोई भी रेगुलेशन कोई फाइनल नहीं है, सारा रूल को चेंज किया जा सकता है और उसको बदला जा सकता है अगर उसमें विद्यार्थियों का डेवलपमेंट हो और कल्याण हो। एक ही उद्देश्य है बच्चे का चरित्र का निर्माण करना, व्यक्तित्व का विकास करना, ज्ञान को वृद्धि करना, नॉलेज को वृद्धि करना, विद्यार्थी को योग्य बनाना हर चीज में, चाहे शारीरिक शिक्षा हो, मानसिक शिक्षा शिक्षा हो, लेकिन कोई भी सिस्टम अगर विद्यार्थियों को व्यक्तित्व के डेवलपमेंट में रोक रहा है तो उस सिस्टम से जो है विद्यार्थियों में वो कैपेसिटी होना चाहिए सवाल जवाब करने का, और उस सिस्टम को तोड़ के और एक नए सिस्टम में चलने का कैपेसिटी होना चाहिए, तभी डेवलपमेंट होने वाला है। नहीं तो लकीर के फकीर भेड़ चार में चलने का कैपेसिटी रहेगा तो जिधर भेड़ चलेगा, जो भेड़ का नेता चलेगा, सारे व्यक्ति उधर चलेंगे, चाहे वह जहन्नुम में भी जाके, जो भेड़ा का भेड़ का नेता जहन्नुम में भी जाके वह गिर जाएगा तो सारे भेड़ अनुसरण करके जाके वहां पर खाई में भी, वह जहन्नुम में भी जाके कूद के गिर के मर जाएगा। तो ये चीज समझना पड़ेगा विद्यार्थियों को, गार्डियन को भी, और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा क्या है इसको समझना पड़ेगा। नहीं तो दूसरा कोई व्यक्ति आपके डेवलपमेंट के लिए कोई आने वाला नहीं है। और सामान्यतः जो सामाजिक व्यवस्था है, स्वार्थ और अपने ही डेवलपमेंट को, जो सामाजिक व्यवस्था है, स्वार्थ और भ्रष्टाचार और अपना ही डेवलपमेंट, ये सिस्टम जो है लोगों को आगे बढ़ने नहीं दे रहा है और नहीं देगा, तो किसी के भरोसे में नहीं रहे, ये अलग वाली बात है। बहुत सारे लोग हैं जो समाज कल्याण कर रहे हैं, लोगों को आगे बढ़ा रहे हैं, मैं सबका विरोध नहीं कर रहा हूं, केवल मैं आप लोगों को थोड़ा झकझोर रहा हूं, होश में ला रहा हूं। तो लीक से हट के जब तक नहीं चलेंगे तो कामयाब नहीं होंगे। पढ़ के क्या करेंगे, डिग्री लेके क्या करेंगे, मैट्रिक करके क्या करेंगे, आइए B M A PhD करके घंटा क्या करेंगे, जीवन में कामयाब ही नहीं होंगे तो पढ़ाई क्या करेंगे, वो पढ़ाई कोई फायदा ही नहीं होगा। इसीलिए जग जाइए और चैन से सोना है तो जग जाओ, पढ़ाई स्टार्ट कर दो और उस तरह से पढ़ाई करो। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें और लिखिए और कमेंट कीजिए किस पर वीडियो चाहिए, सारा चीज पर वीडियो चाहिए। इस वीडियो में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें। I am Ashok Kumar Sharma, the chairman of People Welfare Foundation and the director of AK STUDY CENTRE. जय हिंद, जय भारत।